तो भाई आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं top excavator company के बारे में, जो ये indian market में अपने excavator sale करती हैं। ये companies जो इन excavator को बनाती हैं वो actual में किस कंट्री से बिलोंग करती है, मेरा मतलब है किस देश की है ये कंपनी, इसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। इन companies के ज़्यादातर manufacturing plant india में ही है, उसके बारे में भी आपको डिटेल में बताने वाला हूं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने अपनी रिसर्च के अनुसार टॉप 9 कंपनी को इस लिस्ट में शामिल किया है, जिसमें नंबर 2 पर जो कंपनी है वो तो हमारे भारत देश में सबकी फेवरेट ब्रांड है। ये जानने के लिए आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना होगा। इस लिस्ट में नंबर 9 पर है kobelco. आप सभी ने ज्यादातर पीले यानी येलो कलर के excavator देखे होंगे, पर kobelco कंपनी के ज्यादातर excavator ब्लू ग्रीन कलर में देखे जाते हैं। ये इस कंपनी की अलग ही पहचान है। kobelco एक जापानीज ब्रांड है जो कि कोब स्टील लिमिटेड का ही एक भाग है, जिसे आज kobelco के नाम से जाना जाता है। इस कंपनी को 1 सितंबर 1905 को फाउंड किया गया था। india में यह company Kobelco construction equipment India private limited के नाम से जानी जाती है और इस कंपनी को 2006 में india में स्थापित किया गया था और 2010 में इस कंपनी ने अपना पहला excavator indian market में लॉन्च किया था। kobelco के excavator काफी एडवांस और महंगे होते हैं। kobelco के excavator रेंज की बात करें तो इनके पास S K thirty, S K thirty five, S K one forty, S K one forty five, S K two twenty, S K three eighty और S K five twenty D L C जैसे excavator इस कंपनी के पास अवेलेबल है। मतलब 3 टन से लेकर 52 टन तक kobelco के पास excavator मौजूद है। india में kobelco का हेडक्वार्टर नोएडा उत्तर प्रदेश में है और kobelco का manufacturing plant Sri City Andhra Pradesh में है, जहां पे ये अपने excavator बनाती है। नंबर 8 पर है वोल्वो कंस्ट्रक्शन। ये एक प्रीमियम ब्रांड है। kobelco की तरह इस कंपनी के भी excavator काफी महंगे होते हैं और इनके भी excavator काफी एडवांस और पावरफुल होते हैं। वोल्वो स्वीडन कंट्री से बिलोंग करती है और इसे 1832 में फाउंड किया गया था। वोल्वो Excavator आप येलो और ग्रे कलर के मिक्स कॉम्बिनेशन में देखते होंगे। india में वोल्वो कंपनी के excavator को बेंगलोर प्लांट में बनाया जाता है और इस कंपनी का india में हेडक्वार्टर बेंगलोर में ही है। प्रोडक्ट रेंज की बात करें तो इनके पास E C one forty, E C two hundred, E C two ten, E C two fifty, E C three hundred, E C three fifty और ई सी थ्री एटी डी जैसे excavator इस कंपनी के पास अवेलेबल है। नंबर 7 पर है caterpillar, जिसे हम कैट के नाम से भी जानते हैं। caterpillar एक अमेरिकन ब्रांड है। इस कंपनी को अप्रैल 15 1925 में फाउंड किया गया था। india में caterpillar पिछले 50 साल से अपने प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करती है और सेल करती है। caterpillar का excavator बनाने का प्लांट थिरुवल्लूर तमिलनाडु में है। प्रोडक्ट रेंज की बात करें तो caterpillar के पास कैट 313, कैट 320, कैट 323, कैट 330 और कैट 345 जैसे excavator इस कंपनी के पास मौजूद है।
नंबर छह पर है सैनी, जिसे इंडिया में Sany heavy industries India private limited के नाम से जाना जाता है। सैनी बेसिकली एक चाइनीज ब्रांड है जो इंडिया में अपने Excavator सेल करती है। इस कंपनी का हेडक्वार्टर चकन पुणे में है और मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भी सैनी का इसी जगह ही स्थित है। प्रोडक्ट की बात करें तो इस कंपनी के पास mini excavator, small excavator, medium excavator और लार्ज Excavator रेंज में प्रोडक्ट अवेलेबल है, जिसमें मिनी Excavator में S Y twenty U, S Y thirty five U और S Y sixty C, small excavator में S Y eighty, S Y one forty C nine, medium excavator में S Y two ten, S Y two fifteen, L C, S Y two twenty और लार्ज Excavator में एस वाई थ्री फिफ्टी और थ्री एटी जैसे Excavator सैनी के पास मौजूद है। नंबर पांच पर कब्जा जमाया है xcmg ने, So how construction machinery group company limited. India में इसे XCMG schwing stetter India private limited के नाम से जाना जाता है। xcmg और स्विंग स्टेटर दोनों ही साथ मिलकर इंडिया में Excavator बनाते हैं और सेल्स करते हैं। xcmg एक चाइनीज ब्रांड है और स्विंग स्टेटर एक जर्मन ब्रांड है। चेन्नई में इस कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है और इंडिया में दो टन से लेकर बावन टन तक के Excavator इस कंपनी के पास अवेलेबल है, जिसमें X C twenty, X C forty U, X C eighty C, X C one forty, X C two ten, X C two fifteen, X C two thirty, X C two fifty, X C three eighty और एक्स सी फाइव ट्वेंटी जैसे मॉडल इस कंपनी के पास अवेलेबल है अलग अलग सेगमेंट वाइज। हाल फिलहाल में ये वर्ल्ड की number three rank construction equipment बनाने वाली कंपनी है पूरे वर्ल्ड में। और पर है komatsu, जिसे इंडिया में komatsu इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के नाम से जाना जाता है। komatsu एक जापानीज ब्रांड है। इस कंपनी के Excavator kobelco और वोल्वो की तरह काफी एडवांस, पावरफुल और महंगे होते हैं। komatsu इंडिया का हेड ऑफिस और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चेन्नई तमिलनाडु में ही है। प्रोडक्ट की बात करें तो komatsu के पास P C seventy one, P C one thirty, P C two hundred five, P C two ten, P C three hundred और P C three fifty L C जैसे प्रोडक्ट इस कंपनी के पास अवेलेबल है। komatsu के Excavator एकदम येलो कलर में होते हैं। इस Excavator में कोई दूसरा कलर देखने को नहीं मिलता। इस लिस्ट में नंबर थ्री का स्थान हासिल किया है hyundai ने। आप सभी ने hyundai की कार्स इंडिया में बहुत देखी होंगी, जैसे कि क्रेटा, वरना और आई ट्वेंटी। पर यह कंपनी Excavator भी बनाती है। hyundai साउथ कोरिया से बिलोंग करती है और इसे इंडिया में hyundai कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट इंडिया के नाम से जाना जाता है। इंडिया में hyundai का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट चकन पुणे में है। 2008 में इस प्लांट से पहला Excavator बनाया गया था। प्रोडक्ट की बात करें तो hyundai के पास R thirty, eighty five smart, R one forty L C, two ten smart plus, two fifteen smart plus, two forty five long reach smart plus और H X three eighty L जैसे अलग अलग सेगमेंट वाइज hyundai के पास Excavator अवेलेबल है।
hyundai के excavator दिखने में बिल्कुल वोल्वो के excavator जैसे ही दिखते हैं, येलो और ग्रे कलर में। नंबर दो पर है jcb. अरे अरे इसे कौन नहीं जानता, बच्चा बच्चा इस कंपनी को जानता है। नाम है इसका jcb. india में इस ब्रांड का अलग ही क्रेज है मेरे भाई। वैसे तो ये बेको लोडर के लिए फेमस है, पर jcb के excavator भी अच्छे खासे आते हैं, वो भी येलो और ब्लैक कलर में। jcb इंग्लैंड की मतलब यूनाइटेड किंगडम की ब्रांड है और india में jcb इंडिया लिमिटेड के नाम से इसे जाना जाता है। jcb का Excavator manufacturing plant पुणे और जयपुर राजस्थान में स्थित है। प्रोडक्ट की बात करें तो jcb 81, jcb 130, jcb 140, jcb NXT 205, jcb NXT 215, jcb NXT 225 LCM, jcb 245 long reach excavator और jcb 385 LC quarry master जैसे काफी भारी भरकम Excavator इस कंपनी के पास अवेलेबल है, जो ये indian market में सेल करते हैं। ऑरेंज कलर में tata hitachi के ब्रांड नेम के साथ आपने इस कंपनी के Excavator बहुत से देखे होंगे। जी हाँ, इस लिस्ट में नंबर वन पर है tata hitachi. जैसे हर backhoe loader को लोग बाग jcb कह के बुलाते हैं, वैसे ही Excavator को भी ज्यादातर लोग हिटाची कह के ही बुलाते हैं। tata hitachi india और जापान का जॉइंट वेंचर है। टाटा मोटर्स और हिटाची कंस्ट्रक्शन मशीनरी ये दोनों कंपनी india में Excavator बनाते हैं और मार्केट में सेल करते हैं। india में tata hitachi के दो प्लांट हैं, धारवाड़ कर्नाटक और खड़गपुर वेस्ट बंगाल। tata hitachi का हेडक्वार्टर बेंगलोर में है। प्रोडक्ट रेंज की बात करें तो tata hitachi के पास मिनी, स्मॉल, मीडियम और लार्ज साइज के Excavator अवेलेबल है, जिसमें जेक्सिस 23U, जेक्सिस 33U, EX70, EX130, EX140, EX200, EX200 LC, EX210 LCQ, EX215 और जेक्सिस 370 जैसे Excavator tata hitachi के पास अवेलेबल है। दोस्तों यही था आज के वीडियो में। इनमें से आपको कौन सी कंपनी पसंद आई मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। और हाँ, आपके ख्याल से इस लिस्ट में और किस कंपनी का नाम होना चाहिए था वो भी आप मुझे जरूर बता सकते हैं। और हाँ, Excavator की तरह आप top backhoe loader companies in india के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो स्क्रीन पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। वहीं मिलते हैं, तब तक अपनी तबीयत का ध्यान रखिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय माता जी।